सुबह उठकर भूल से भी ना देखे ये पांच चीजें, जीवन भर दरिद्रता आती है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। कहा जाता है कि दिन की शुरुआत अच्छी हो तो पूरा दिन अच्छा बीतता है, लेकिन अगर दिन की शुरुआत में ही कुछ बुरा हो जाए तो पूरा दिन काम में मन नहीं लगता। लेकिन कुछ चीजें ऐसी है जो जाने अनजाने में मनुष्य देख लेता है, जिस कारण वह जिंदगी में कभी उन्नति नहीं कर पाता। वह दिन ब दिन अधोगति की ओर निकल पड़ता है। उसके जीवन में सकारात्मकता कम और नकारात्मकता ज्यादा बनी रहती है। बनते हुए काम अचानक से बिगड़ने लगते हैं। वास्तुशास्त्र में मनुष्य के जीवन को सकारात्मक ऊर्जा से भरने के लिए कई उपाय बताए गए हैं। जब भी मनुष्य सुबह जागते हैं तो कुछ चीजें ऐसी है जिन्हें देखना बहुत ही अशुभ होता है। इन्हें देखने से मनुष्य का कोई काम नहीं बनता, साथ ही उसे परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे सुबह उठने के बाद क्या देखना चाहिए और क्या नहीं देखना चाहिए। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सके। साथ ही वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। सुबह उठकर ना देखे ये चीजें। पहली चीज है आईना। ज्यादातर लोगों की आदत होती है कि वह सुबह उठने के तुरंत बाद आईने में अपना मुंह देखने चले जाते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार सुबह उठने के तुरंत बाद मनुष्य को आईना नहीं देखना चाहिए। ये अशुभ माना गया है। इससे नकारात्मकता बढ़ जाती है और मनुष्य को कार्य में सफलता नहीं मिलती। साथ ही अगर आईना टूटा हुआ है तो उसमें बिल्कुल भी शक्लें नहीं देखनी चाहिए। इससे मनुष्य के जीवन में कई परेशानियों का आगमन हो जाता है। दूसरी बात, परछाई। सुबह उठने के बाद मनुष्य को परछाई नहीं देखनी चाहिए, चाहे अपनी हो या दूसरों की। छाया देखने से दुर्भाग्य बना रहता है। परछाई मनुष्य में डर, तनाव और भ्रम तैयार करती है, इसलिए इसे सुबह देखना अशुभ माना जाता है। तीसरी बात, चरित्रहीन व्यक्ति की शक्ल। सुबह उठने के बाद अगर आपके घर के आसपास कोई चरित्रहीन व्यक्ति रहता है जिसके चाल चलन ठीक नहीं होते, अर्थात अगर कोई ऐसा पुरुष रहता हो जो कई महिलाओं के साथ संबंध रखता हो, या फिर कोई ऐसी स्त्री हो जो अन्य पुरुषों से संबंध बनाती हो तो उसका मुंह नहीं देखना चाहिए। ये बड़ा ही अशुभ माना जाता है। साथ ही ऐसे व्यक्ति की शक्ल रोज देखने से व्यक्ति में चरित्रहीनता के गुण उत्पन्न होते हैं और व्यक्ति उनके जैसे कार्य करने का विचार करने लगता है। इसलिए सुबह उठने के बाद चरित्रहीन व्यक्ति की शक्ल ना देखे। चौथी बात, लड़ाई झगड़े। सुबह उठने के बाद लड़ाई झगड़े देखना या लड़ाई झगड़ा करना बड़ा ही अशुभ माना जाता है। इससे आपको कोई नुकसान होने का संकेत होता है। अतः ऐसे लड़ाई झगड़े में शामिल ना हो और उससे दूर होकर ईश्वर का नाम जपते हुए आगे चले जाना चाहिए। पांचवी बात, झूठे व्यक्ति की शक्ल। सुबह उठने के तुरंत बाद अगर कोई झूठ बोलने वाला व्यक्ति दिख जाए तो उससे बिना बात किए वहां से चले जाना चाहिए, नहीं तो दिन की शुरुआत ही अगर झूठ सुनने से होती है तो व्यक्ति का पूरा दिन खराब जाता है। बार-बार ऐसे व्यक्ति की शक्ल देखने से आदमी का व्यवहार भी उसकी तरह बन जाता है। हिंसक पशुओं की तस्वीरें। घर में अगर हिंसक पशुओं की तस्वीरें या युद्ध की तस्वीरें हो तो उन्हें हटा दो। ये तस्वीरें मनुष्य के मन में तामसिक गुणों का विकास करती है और उनके उन्नति में बाधा निर्माण करने का काम करती है। बार-बार हिंसक पशुओं की तस्वीर देखने से व्यक्ति का स्वभाव गुस्से वाला बन जाता है। इसलिए सुबह उठने के तुरंत बाद हिंसक पशुओं की तस्वीरें देखने से मनाही की गई है। कुत्तों की लड़ाई। सुबह उठने के तुरंत बाद कुत्ते की लड़ाई देखना अशुभ माना गया है। यह सूचक है कि व्यक्ति का किसी अपने के साथ विवाद होने वाला है या कोई भरोसेमंद व्यक्ति आपका भरोसा तोड़ सकता है। सुबह उठते ही शत्रु का मुंह देखना। अगर आपके घर के पास आपका शत्रु रहता हो या फिर ऐसा व्यक्ति जो आपके प्रति जलन और द्वेष की भावना रखता हो तो सुबह उठते ही उसका मुंह नहीं देखना चाहिए, क्योंकि सुबह सुबह वह व्यक्ति आपको मन में श्राप देने लगता है और आपके साथ बुरा हो जाए ऐसी कामना करता रहता है। इसलिए सुबह उठने के बाद अपने शत्रु का मुंह ना देखे। सुबह उठने के बाद देखे ये चीजें। सुबह उठने के बाद मनुष्य को हो सके तो अपने माता-पिता के दर्शन करने चाहिए या फिर उनकी तस्वीर देखनी चाहिए।
इससे उन्हें उठते ही माता-पिता का आशीर्वाद प्राप्त होता है और उनका दिन अच्छा जाता है और सभी कार्य सिद्ध होते हैं। सुबह उठते ही अपने हथेलियों के दर्शन करने चाहिए। हाथों में माँ लक्ष्मी का वास होता है। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है और आर्थिक स्थिति सुधरने लगती है। सुबह उठते ही देवी देवताओं की तस्वीर देखनी चाहिए या फिर हाथी की तस्वीर देखनी चाहिए। ये लक्ष्मी प्राप्ति के साधन है, इससे बरकत होती है। सुबह उठने के बाद पवित्र ग्रंथ के दर्शन करने चाहिए। अगर घर में हनुमान चालीसा या फिर गीता जैसे ग्रंथ हो या फिर आपके पढ़ाई के किताबें ही क्यों ना हो, सुबह उठने के बाद उनके दर्शन करने चाहिए। इससे ज्ञान में वृद्धि होती है और मनुष्य का मन सकारात्मकता से भर जाता है। सुबह उठकर पैसे देखना, सुबह उठते ही धन या सुवर्ण को देखना बड़ा ही शुभ होता है। इससे धन में और भी बरकत होती है। तो दोस्तों, ये थी वो चीजें जो सुबह उठने के बाद देखनी चाहिए। आप सुबह उठकर क्या देखते हैं, हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सके। धन्यवाद।